नमस्कार, Zee Business के सभी दर्शकों को 77वें स्वतंत्रता दिवस की ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। 15 अगस्त को भारत की स्वतंत्रता को 76 साल पूरे होंगे। हम 77वें साल में कदम रख रहे हैं और इसकी सभी भारतवासियों को, Zee Business के सभी दर्शकों को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। आइए, सोमवार का दिन है और Power Breakfast की करते हैं शुरुआत। देख लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से हमारे मार्केट्स के लिए किस प्रकार के संकेत बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। GIFT Nifty ने की है ठंडी शुरुआत, 45 अंकों की कमजोरी वहां पर नजर आ रही है। बाकी मार्केट्स पर नजर डालें तो एशियन मार्केट्स भी यहाँ पर ठंडे हैं, कुछ लाल निशान में ही ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। डाउ फ्यूचर्स बिल्कुल सपाट है, नैस्डैक फ्यूचर्स भी बिल्कुल फ्लैट सा ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। जापानीज मार्केट निके में 150 अंकों की कमजोरी है। कमोडिटी मार्केट की बात करें तो पिछला हफ्ता काफी डावाडोल रहा है। मेटल्स बुलियन के लिए तो खराब रहा है, लेकिन अगर एनर्जी कमोडिटीज के लिए देखें तो अच्छी स्ट्रेंथ दिखी है। तो क्या हुआ एग्जैक्टली बीते हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीप, सबसे पहले तो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, एक दिन पहले ही हम विश कर रहे हैं सबको।
आपको भी नहीं, बिल्कुल
आ, लेकिन जरा बताइए एग्जैक्टली बीते हफ्ते हमने क्या कुछ देखा है, क्या एक्सपेक्टेड है इस हफ्ते?
बिल्कुल, इंडिपेंडेंस डे का मौका है तो वैसे तो सबका मूड माहौल अच्छा ही है, बट बाजार थोड़े कंसोलिडेशन जोन में जाते हुए दिख गए हैं। ये हम देख रहे हैं पिछले दो हफ्तों से ये ट्रेंड है। इनफैक्ट इस पूरे अगस्त के महीने में बाजार थोड़ा करेक्ट, थोड़ा कंसोलिडेट कर रहे हैं और यही ट्रेंड हमने फ्राइडे हमारे बाजार में भी देखा, यही ट्रेंड हमने अमेरिकी बाजारों में भी देखा। हालांकि आप कह सकती हैं हल्की बढ़त जरूर आती हुई दिखी, थोड़ा मिला जुला कारोबारी एक्शन था। जहां तक डाउ का सवाल है, आज सुबह भी आप देखें तो ज्यादातर सुस्ती का ही माहौल दिख रहा है, बट उसके बीच में फ्राइडे को डाउ करीब सौ अंक ऊपर आपको बंद होते हुए दिखा है। तीन सौ अंक की रेंज में कारोबार हुआ था, उसमें करीब सौ अंक ऊपर बंद हुआ है। बट हाँ, नैस्डैक में आपको कमजोरी दिखी थी, सेमीकंडक्टर शेयर्स में हमने देखा कुछ ज़्यादा ही बिकवाली हुई थी फ्राइडे के सेशन में, जिसकी वजह से नैस्डैक आपको कमजोरी के साथ बंद होते हुए दिखा था। 0.6, 0.7% नीचे आपको नैस्डैक लुढ़कते हुए दिखा था। एस एंड पी 500 में हल्की कमजोरी थी, हालांकि रसल 2000 हल्की बढ़त के साथ आपको बंद होते हुए दिखा है। आ, 2023 में आप अगर आप देखें पिछले हफ्ते का जो एक्शन है, 2023 में पहली बार ऐसा हुआ है जब नैस्डैक पर लगातार बैक टू बैक साप्ताहिक गिरावट आपको आती हुई दिखी है। तो पिछले हफ्ते भी नैस्डैक गिरा और उससे पहले वाले हफ्ते भी गिरा था, और ये 2023 में सिर्फ पहली बार हुआ। तो आठ महीने में ऐसा कभी भी नहीं हुआ जब नैस्डैक पर लगातार दो बैक टू बैक वीकली गिरावट हो। तो वो आपको दिखा रहा है कि बाजार में स्ट्रेंथ रही है, बट फिलहाल मुनाफा वसूली भी आती हुई दिख रही है। तो पिछले हफ्ते की अगर आप बात करें तो करीब आधा परसेंट ऊपर था डाउ, बट उसके सामने 0.3 परसेंट की गिरावट एस एंड पी 500 की थी और ऑलमोस्ट दो परसेंट फिसला है नैस्डैक। तो वहां पर ज्यादा कमजोरी आपको आती हुई दिख रही है। फ्राइडे के एक्शन की बात करें तो स्टॉक्स पे ज्यादा आपको फोकस करना चाहिए। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भरपूर था, स्पेशली नतीजों के दम पर कई सारे स्टॉक्स में एक्शन था, जिसकी वजह से डाउ पर आपने बढ़त आती हुई देखी। इसके साथ ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा आया था जुलाई महीने का प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स। आप एक तरह से कह सकती हैं अमेरिका का होलसेल महंगाई का आंकड़ा, डब्ल्यूपीआई अमेरिका का एक तरह से आप इसे मान सकती हैं। और ये बढ़कर आया है, 0.3% बढ़कर आया है, अनुमान 0.2% की ग्रोथ का था। तो अब थोड़ी परेशानी हो जाती है आगे की फेड पॉलिसी को समझने को लेकर, क्योंकि आपका सीपीआई आंकड़ा तो कम होकर आया है, अनुमान से कम आया है, हालाँकि बढ़कर वो भी आया था बट अनुमान से कम आया है। बट ये जो आपका पीपीआई आंकड़ा है, होलसेल महंगाई है, ये आपके अनुमान से ज्यादा आती हुई दिखी है। तो इस पर अब आगे फेड की पॉलिसी को कैसे समझना है ये इंपॉर्टेंट रहेगा। कोर पीपीआई भी अनुमान से ज्यादा बढ़कर आया है, तो वहां से थोड़े आपको बाजार में मिले जुले संकेत मिल रहे हैं। लोग अभी समझ नहीं पा रहे हैं कि आगे फेड की पॉलिसी को क्या लेना है और इसलिए थोड़ा कंफ्यूजन बाजार में अभी बैठा हुआ है। 10 साल की बॉन्ड यील्ड थोड़ी बढ़ी है, 4.15% के ऊपर चली गई है। अगर आज सुबह देखेंगे तो 4.17% के आसपास आपको आती हुई दिख रही है, तो थोड़ी वहां से भी चिंता आपको बनती हुई दिख रही है। यूरोप में भारी गिरावट हुई है, एक से सवा एक परसेंट यूरोप के बाजार फिसले हैं फ्राइडे को, तो थोड़ा प्रेशर वहां पर आपको ज्यादा बनते हुए दिखा था। इस हफ्ते की बात करें उससे पहले एक बार कमोडिटी बाजार पर भी नजर डाल देते हैं। डॉलर इंडेक्स पर अगर आप देखें तो यहाँ पर लगातार चौथे हफ्ते बढ़त आ रही है, 5 हफ्ते की ऊंचाई पर डॉलर इंडेक्स है, तो ये भी है जो थोड़ा कमोडिटीज पर प्रेशर डाल रहा है। हालांकि कच्चा तेल अपनी ही चाल में है, लगातार 7 हफ्तों से कच्चे तेल में आपको वीकली गेन दिख रही है। पिछले साल जून 2022 में ऐसा देखा गया था, तो वहां से अगर आप देखें तो एक बहुत बड़ा उछाल कच्चे तेल में आ चुका है। आईईए ने 2023 के लिए अनुमान मजबूत करा है और टाइट सप्लाई की भी बात करी है। सोने में लगातार आप तीसरी साप्ताहिक गिरावट देख रहे हैं। चांदी 15 महीने के निचले स्तर पर आ गई और बेस मेटल्स में भी 2.5 से 5% की पिछले हफ्ते वीकली गिरावट हुई थी। तो थोड़ा कमोडिटी बाजार पर प्रेशर है, बट कच्चा तेल और डॉलर ये दोनों ऊपर जाते हुए दिख रहे हैं, तो इन दोनों पर आपको हमारे बाजारों के लिहाज से भी नजर रखनी है। इस हफ्ते की बात करें तो जो फेड बैठक हुई थी उसके मिनट जारी होंगे, इंपॉर्टेंट है क्या कुछ कहना है फेड के सदस्य को आगे के आउटलुक को लेकर। यूएस का जुलाई महीने का रिटेल सेल्स डेटा आएगा, हाउसिंग डेटा आएगा, 3 रिटेल दिग्गज कंपनीज के नंबर्स आएंगे, Target, Home Depot and Walmart, उस पर बाजार रिएक्ट करते हुए दिख सकते हैं। चीन की तरफ से आप उनका रिटेल सेल्स डेटा और आईपी आंकड़े देखेंगे और जापान का क्यू टू जीडीपी डेटा और साथ ही इनका इन्फ्लेशन डेटा भी आने वाला है। तो एक्शन पैक्ड हफ्ता रहेगा आज मंडे के दिन, देखते हैं, बट थोड़ी सुस्ती का माहौल अभी भी बना हुआ है बाजार में, वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है इस मिक्स डेटा को देखकर।
ओके, चलिए, तो काफी सारे डेटा तो यहाँ पर है, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजन है और देखते हैं हमारे मार्केट्स इस कंफ्यूजन में किस तरफ या किस करवट रादर बैठते हैं। धन्यवाद दीप, वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने के लिए। आइए आगे बढ़ें, उससे पहले देख लेते हैं कि बीते हफ्ते यानी कि शुक्रवार को संस्थागत निवेशकों का प्रदर्शन किस प्रकार का रहा है। तो एफआईआईज की तरफ से तो कैश स्पेस में हमने बिकवाली हावी देखी और ये फिगर थोड़ा बड़ा ही है। इनफैक्ट तीन हजार करोड़ से अधिक की बिकवाली हमने दर्ज होते हुए देखी है। एफएनओ स्पेस अच्छा खासा प्रदर्शन रहा है और घरेलू संस्थागत निवेशकों की भी बात की जाए तो कैश स्पेस में हमने देखा है इनकी तरफ से भी कुछ खरीदारी जरूर दिखी है, 500 करोड़ के आसपास की खरीद का फिगर निकल कर आया। आइए अब जान लेते हैं कि खबरों के दम पर आज किन स्टॉक सेक्टर्स में एक्शन दिखेगा। बहुत सारी कंपनियों ने अपने नतीजे जारी किए, बहुतों के नंबर आने हैं। पूरी डिटेल लेकर वरुण दुबे हमारे साथ आज जुड़ चुके हैं। वरुण, गुड मॉर्निंग, बहुत स्वागत है। पहले तो जरा बताइए कौन कौन से नंबर्स ओवर द वीकेंड आए हैं, रहे कैसे हैं?
गुड मॉर्निंग नेहा। तो बहुत सारे नंबर्स आए हैं, बहुत काम करना पड़ा है वीकेंड पे।
अच्छा, शुरू हो जाएंगे।
<laughs> तो इन नंबर्स के बारे में बताता हूँ, और खासकर ये निफ्टी की तो एक ही कंपनी थी, ज़्यादातर एफ एन ओ कंपनी आती जिन्होंने अपने नंबर्स घोषित किए हैं। तो निफ्टी की कंपनी बता देता हूँ, ओ नतीजे मूल्य जुले हैं। देखिए, आय जो है वो अनुमान से बेहतर है, 6.8 परसेंट के आसपास की गिरावट है, लेकिन ये हमारे अनुमान से बेहतर है। ऑपरेशनल फ्रंट पे नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं क्योंकि एबिटा 19 परसेंट बढ़ा है, मार्जिन 45 परसेंट से बढ़ के 57.5 परसेंट पे आए हैं, जबकि अनुमान करीब 54 परसेंट के आसपास का था। तो यहाँ पे एक बीट देखने मिला और मुनाफा हमारा अनुमान दस हज़ार पैंतालीस करोड़ का था, दस हज़ार पंद्रह करोड़ पे आया, यानी कि बैंगॉन हमारे अनुमान के मुताबिक कंपनी का मुनाफा आया है। दिक्कत कहाँ है? तो दिक्कत वॉल्यूम्स में है। कंपनी के ओवरऑल वॉल्यूम्स अगर आप देखेंगे, खासकर साल दर साल oil production, gas production, value added products तीनों में गिरावट देखने मिली है। तीन से दस परसेंट के आसपास की गिरावट है। कंपनी ने कहा है कुछ जो कंपनी को शटडाउन लेने पड़े थे और जो बीच में साइक्लोन आया था बिपरजॉय, उसके चलते भी शटडाउन थे, उसका इम्पैक्ट वॉल्यूम्स पे हुआ है। उससे ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन हमने देखा कि हाल फिलहाल में I G L, M G L इनके जब वॉल्यूम के नंबर्स आए थे तो उनमें गिरावट देखने मिली थी। इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे मिले जुले हैं, ऑपरेशनल फ्रंट पे नंबर्स अच्छे हैं, लेकिन वॉल्यूम्स में डिक्लाइन देखने मिला है। अब बात करते हैं पीएफसी की, तो यहाँ पे मिले जुले नतीजे हैं। एनआई एक परसेंट बढ़ा हुआ है, मुनाफे में साढ़े बयालीस परसेंट की बढ़ोतरी है, तीन हज़ार साठ करोड़ पे ये आया है। दरअसल कंपनी को एक एक्सेप्शनल गेन हुआ है करीब four eighty seven, four ninety crore के आसपास का। पिछले साल एक्सेप्शनल लॉस था सेवन सिक्सटी एट क्रोर्स का, उसके चलते आपको इस तरह का you know मुनाफे में बढ़त देखने मिल रही है। ये इम्पेयरमेंट का है, अदरवाइज नंबर्स हमारे अनुमान के मुताबिक है। G N P A, N N P A में गिरावट देखने मिली है। वहीं बोर्ड ने बोनस शेयर जारी करने को अप्रूवल दे दिया है। वन इस टू फोर के आसपास का बोनस शेयर जो है वो एक कंपनी जारी करने वाली है और 600 करोड़ के लिए करीब 66 करोड़ इक्विटी शेयर जो है वो एक कंपनी जारी करेगी। सिटी यूनियन बैंक नतीजे मिले जुले हैं। अब इसमें अच्छा क्या है बुरा क्या है दोनों आपको देखना है। एनआईआई अगर आप देखेंगे तो फ्लैट है, लेकिन हमारे अनुमान के मुताबिक मुनाफे में एक परसेंट की बढ़ोतरी है। हमने गिरावट का अनुमान लगाया था, 227 करोड़ पे आया है, 202 करोड़ का अनुमान था। प्रोविजनिंग कम हुई है साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन लोन ग्रोथ और डिपॉजिट ग्रोथ इंडस्ट्री में सबसे कमजोर रही है। लोन ग्रोथ महज चार परसेंट, डिपॉजिट ग्रोथ महज छः परसेंट के आसपास आई है। हमारा अनुमान पाँच से दस परसेंट के आसपास का था। R O A, R O Es उसमें थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको साल दर साल गिरावट देखने मिले। और ग्रॉस एन पी एस यहाँ पे ये बढ़े हैं, ये एक दिक्कत की बात है। ग्रॉस एन पी एस देखिए 4.37 परसेंट से बढ़ के 4.91 परसेंट पे आए हैं। मार्जिन्स ऑलमोस्ट फ्लैट रहे हैं। मुथूट फाइनेंस थोड़े अनुमान से मुताबिक अगर आप देखेंगे तो कमज़ोर है, स्पेशली अगर आप देखेंगे तो एन पी एस में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी देखने मिली है और साथ ही साथ नेट इंटरेस्ट मार्जिन में, लेकिन लोन ग्रोथ जो है, ए यू एम ग्रोथ जो है वो अच्छी है और मैनेजमेंट की कमेंट्री आगे को लेकर अच्छी है। एन आई तेईस परसेंट बढ़ा है, मुनाफा 975 करोड़ पे आया है, दस हज़ार करोड़ का हमारा अनुमान था। वहीं कंपनी का अगर आप देखेंगे प्रोविजनिंग में बढ़ोतरी हुई है, लोन ए यू एम जो है उन्नीस परसेंट बढ़ के आया है। ग्रॉस एन पी एस में तगड़ी बढ़ोतरी देखने मिली है, ग्रॉस एनपीएस 3.79 परसेंट से बढ़ के 4.26 परसेंट। नेट इंटरेस्ट मार्जिन में आपको थोड़ी बहुत गिरावट देखने मिली है, लेकिन आगे के आ, फ्यूचर को लेके कंपनी जो है वो यहाँ पे काफ़ी बुलिश नजर आ रही है। वोल्टास यहाँ पे मिले जुले नतीजे हैं, रेवेन्यूज अनुमान से बेहतर है लेकिन ऑपरेशनल मिक्स, मिस है। रेवेन्यू 21% बढ़े हैं, मार्जिन अगर आप देखेंगे गिर के आए हैं 6.4% से गिर के 5.5%, 8% का हमारा अनुमान था, मुनाफा 129 करोड़ पे आया है। जेएसपीएल अच्छे नतीजे हैं, कंपनी की आय अगर आप देखेंगे 4% गिरी है लेकिन ये हमारे अनुमान से थोड़ी कम यहाँ पे नजर आ रही है। मार्जिन लेकिन देखिए 21% पे आए हैं, 17.8% का अनुमान था, मुनाफा 1687 करोड़ पे आया है, 900 करोड़ का अनुमान था। एनएमडीसी अनुमान से बेहतर नजर आ रहे हैं, आय अगर आप देखेंगे 13% बढ़ा है, मार्जिन 37% पे आया है, 40% से गिर के आया है लेकिन 36 अनुमान था, मुनाफा अगर आप देखेंगे तो 1650 करोड़ पे आया है, करीब 1450 करोड़ का अनुमान था। नालको नतीजे कमज़ोर और एस्टीमेट से काफ़ी कमज़ोर नजर आ रहे हैं। रेवेन्यू 16% गिरा है, मार्जिन 18.7% पे आए हैं, 20% का अनुमान था और 23% से गिर के आए हैं और कंपनी का मुनाफा करीब 350 करोड़ पे आया है। एक रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड का ऐलान कंपनी ने किया है। और आखिरी में औरबिंदो फार्मा अच्छे नतीजे हैं, रेवेन्यूज 10% बढ़े हैं, मार्जिन 17% पे आए हैं, 15% से बढ़ के 16.3% का अनुमान था, मुनाफा 10% बढ़ के आया है करीब 574 करोड़ के, 570 करोड़ के आसपास। तो ये सारे नतीजे हैं जिनका रिएक्शन आज आपको मार्केट पे देखने
हम्म चलिए तो आज ढेरों एक्शन तो यहाँ पर स्टॉक्स में भरपूर देखने को मिलेगा नतीजों के दम पर जब मार्केट यहाँ खुलते हैं। लेकिन वरुण ये भी बताइए ट्रिगर्स कहाँ कहाँ हैं, कौन कौन से नंबर्स आने वाले हैं, खबरों के दम पर भी एक्शन होगा?
हाँ हो गई। और सबसे पहले तो C P I W P I आने वाला है, तो वहाँ पे आप नज़र रखिएगा, तो इसका इंपैक्ट आपको अक्रॉस मार्केट इकोनॉमिक रिलेटेड जितने स्टॉक्स है वहाँ पे देखने मिलेगा। नतीजे आएंगे आईटीसी के, डिवीज लैब के, एफएनओ में Hindustan copper, Indiabulls housing finance, Vodafone, Idea, GMR airport. एक बात अच्छी है कि नतीजों का आज आखिरी दिन है। वहीं आईटीसी नतीजे तो आएंगे, साथ ही साथ होटल कारोबार के डीमर्जर पे कंपनी जो विचार करने वाली है, ये आउटकम सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सेबी को अडानी हिंडनबर्ग केस जो है उसकी जांच पूरे करने को और रिपोर्ट जो देने को कहा गया था उसका आज आखिरी दिन है, तो यहाँ पे नजर रखिएगा। अब जो एनसीडीएक्स पे कमोडिटी के टाइमिंग है वो चेंज हो रहे हैं, 10 से 5 का रहने वाला है, पहले 9 से 5 का था। वहीं वकरंगी से डिमर्ज हुई कंपनी जो है VLE governance and IT solutions, इसकी लिस्टिंग होने वाली है। टेक्स मैकोरेल, इसके अलावा और कुछ कंपनियां हैं जो कि शॉर्टलिस्ट हुई है एएसएम में, तो यहाँ पे नजर रखिएगा। एक्स डेट है Eicher Motors, Mahanagar gas, REC, Hindalco और साथ ही साथ जीई शिपिंग जो डिविडेंड इन्होंने दिए हैं उसकी आज एक्स डेट है। TVS supply chain solution day two का अपडेट दे देता हूँ, आज लास्ट डे है इस कंपनी के आईपीओ का। क्यूआईबी करीब करीब 0.15 टाइम्स भरा है, NII 1.06 time, retail 3.78 times और टोटल सब्सक्रिप्शन अगर आप देखेंगे तो 1.06 टाइम्स के आसपास का है।
अडानी ग्रुप स्टॉक्स और खासकर अडानी पोर्ट्स पे आज खास नजर रखेगा, क्योंकि ब्लूमबर्ग के हवाले से खबर आई है कि अडानी पोर्ट्स के ऑडिटर डेलॉइट ने शिकायत दर्ज कराने के बाद इस्तीफा दे दिया है। रॉयटर्स के हवाले से खबर है, हिंडनबर्ग रिपोर्ट में कुछ लेन देन के बारे में चिंताओं के बाद डेलॉइट ने अपना जो अडानी पोर्ट्स है उससे ऑडिटर पद से इस्तीफा दे दिया है। तो कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट देखने मिलेगा। हालांकि एक कंपनी है M S K A N associates, उनको यहाँ पे फिलहाल ऑडिटर नियुक्त किया गया है। लुपिन यूएसएफडीए ने कंपनी के मंडीदीप यूनिट टू की फैसिलिटी का जीएमपी जांच की है, बिना किसी आपत्ति के यहाँ जांच पूरी हुई है। सात से ग्यारह अगस्त के बीच में जांच हुई थी। एसजेवीएन कंपनी ने 24 जुलाई को अरुणाचल सरकार के साथ पांच हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के लिए एक एमओयू किया है। और सियाराम सिल्क कंपनी ने 16.61 लाख इक्विटी शेयर के बायबैक को मंजूरी दी है। साढ़े छः सौ रुपये प्रति शेयर के भाव पे टेंडर रूट के जरिए बायबैक किया जाएगा, यानी कि पिछले क्लोजिंग से करीब 18 परसेंट प्रीमियम, माफ कीजिएगा बीस परसेंट प्रीमियम पे ये बायबैक हो रहा है।
ऑलराइट, चलिए तो ढेरों खबरें हैं, बहुत सारी ट्रिगर्स भी हैं जिन पर बाजार फोकस करता हुआ दिखेगा और कमाई का ढेरों मौके आपको मिलेंगे। धन्यवाद वरुण पूरी डिटेल के लिए। आइए अब एक्सपर्ट्स की राय भी जान लेते हैं। सेंट्रम ब्रोकिंग के नीलेश जैन हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नीलेश जी मॉर्निंग, बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो निफ्टी बैंक निफ्टी पर हम आपका व्यू जानना चाहेंगे। लाल निशान में क्लोजिंग हमने शुक्रवार को देखी, उन्नीस चार सौ तीस के नीचे निफ्टी बंद हुआ है। निफ्टी बैंक हमने चवालीस दो सौ के नीचे खिसकते हुए देखा है। आज जरा बताइए कि क्या रेंज निफ्टी और बैंक निफ्टी में दिखेगी, क्या सलाह होगी?
Very good morning to you Neha ji. Uh, बिल्कुल देखिए, व्यू खराब हो चुका था फ्राइडे के सेशन में, जहाँ पे हमने एक ब्रेकडाउन देखा था। और निफ्टी इंडेक्स की अगर हम बात करें तो 19,500 की नीचे की क्लोजिंग कहीं ना कहीं एक खराब क्लोजिंग हमको फ्राइडे के सेशन में देखने को मिली थी। और एक बेरिश कैंडल बना है डेली टाइम फ्रेम टाइम फ्रेम पे और वीकली टाइम फ्रेम पे तीसरे सप्ताह लगातार हम एक सेलिंग प्रेशर देख रहे हैं, तीसरा बेरिश कैंडल हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे इंडिकेशन तो यही मिल रहा है कि एक फॉलोअप सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है। 19,350 से 19,300 तक के लेवल निचले स्तरों पर टेस्ट होते हुए नजर आ सकते हैं। तो overall for the day bias थोड़ा सा नेगेटिव साइड में होगा। 19,350 से 19,500 की एक ट्रेडिंग रेंज होगी। बैंक निफ्टी में भी सिमिलर सिमिलर व्यू है। यहाँ पर इनफैक्ट थोड़ी सी वीकनेस हमें ज्यादा देखने को मिल सकती है। 44,000 के नीचे जैसे ही फिसलता है, जैसे ही उसके नीचे सस्टेन करता है, तो 43,700 से लेके 43,500 तक के लेवल टेस्ट होते हुए नजर आ सकते हैं। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर इमीडिएट बेसिस पे थोड़ा सा सेल ऑन राइज जैसा हो चुका है। इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो थोड़ी सी वीकनेस हमें देखने को मिल सकती है।
तो आज कुछ वीकनेस और कुछ फर्दर बिकवाली वाला दिन हो सकता है। उन्नीस तीन सौ पचास, तीन सौ तक के लेवल डाउनसाइड में निफ्टी के लिए देखने को मिल सकते हैं और वहीं बैंक निफ्टी चवालीस हजार के लेवल पर फोकस करिएगा। अगर यहाँ पर ये लेवल टूटता हुआ दिखता है तो नीचे साढ़े तैंतालीस हजार के भी दर्शन हो सकते हैं। अच्छा, अब नीलेश जी ये बताइए, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन आज आपको कहाँ दिखाई दे रहा है?
आ, बिल्कुल देखिए, वीकनेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं बैंकिंग स्पेस में, तो बैंक निफ्टी की कंपनी इंडसइंड बैंक एक पर्टिकुलर काउंटर जहाँ पे bearish engulfing candlestick formation form हुआ था फ्राइडे के सेशन में, तो यहाँ पे एक फॉलोअप सेलिंग एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। 1370 से लेके 1350, 1370 से 1350 तक के लेवल निचले स्तरों पर टेस्ट होते हुए नजर आ सकते हैं। 1425 का यहाँ पे स्टॉप लॉस रखना होगा। तो सारे स्पॉट्स के लेवल से इंडसइंड बैंक थोड़ा सा वीक नजर आता है। इसके अलावा एक काउंटर था जहाँ पे हमने तेजी, लगातार तेजी पिछले कुछ एक दिनों से देखी है, वो है टाइटन। तीसरे लगातार सेशन में हमें तेजी देखने को मिली, तीन हजार के ऊपर की क्लोजिंग भी हुई थी और थोड़े से लॉन्ग साइड में बिल्डअप होते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे टू नाइन सेवन जीरो की स्टॉप लॉस से टाइटन में लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करने की सलाह होगी। 3050 और 3070 ये दो टारगेट होंगे, तो एक खरीदारी और एक बिकवाली का ट्रेड होगा।
ओके, तो इंडसइंड बैंक बेच के चलने की सलाह निकल कर आ रही है साढ़े तेरह सौ के डाउन साइड टारगेट के लिए। वहीं टाइटन को लॉन्ग करना है 2970 के स्टॉप लॉस के साथ 3050 एंड इवेंचुअली 3070 तक का अपसाइड टारगेट बनता दिख रहा है। धन्यवाद नीलेश जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए इक्विटी मार्केट में कहां कहां कमाई के मौके। हम बात करते हैं कमोडिटी बाजार की और जान लेते हैं कि आज आपको किन कमोडिटीज पे फोकस करना है। मोतीलाल ओसवाल कमोडिटीज के अमित सजेजा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अमित मॉर्निंग, बहुत स्वागत है। अमित, सबसे पहले तो एनर्जी कॉम्प्लेक्स पर ही फोकस कर लेते क्योंकि एकमात्र यही था जिसने वीकली बेसिस पे कुछ स्ट्रेंथ आप कह सकते हैं रजिस्टर की है। कच्चा तेल, नेचुरल गैस, आज क्या करना है?
जी गुड मॉर्निंग। देखिए, हालांकि पिछले हफ्ते के फर्स्ट हाफ में डेफिनेटली हमने क्रूड और नेचुरल गैस में उछाल आते हुए देखा, लेकिन एंड होते होते वीक जो हमने है एक रिट्रेसमेंट आते हुए देखी है जनरली कमोडिटीज में। तो मुझे लगता है कि कच्चे तेल में जो स्ट्रेंथ है फिलहाल कुछ हद तक कम होते हुए दिख सकती है। एंड सेल ऑन रैलीज की मैं सलाह देना चाहूंगा सिक्स नाइन सेवन जीरो पे एमसीएक्स पर। शॉर्ट टर्म बेसिस सिक्स एट फाइव जीरो जो लास्ट वीक में हमने लेवल्स देखे थे वो रिपीट हो सकते हैं और इस ट्रेड के लिए सेवन जीरो सेवन जीरो तक के स्टॉप लिए जा सकते हैं।
अच्छा, और गोल्ड सिल्वर में क्या सलाह होगी? चांदी डेढ़ महीने के लो पर है, सोना यहाँ पर पांच हफ्ते के लोस पर है, क्या सलाह होगी?
जी, वंस अगेन डॉलर इंडेक्स में जो उछाल आते हुए देखा है हमने, आ, उस वजह से गोल्ड और सिल्वर दोनों पे ही ऊपरी स्तरों पे प्रेशर है और गोल्ड ने भी 1920 डॉलर के नीचे क्लोज दिया है। इसके चलते जो वीकनेस है वो जारी रहने की उम्मीद है। मैं 59,050 पे सेल की सलाह दूंगा। 59,250 के आसपास स्टॉप होगा अगस्त फ्यूचर्स में एंड डाउन साइड में करीबन 58,700 के लक्ष्य होंगे। सिमिलरली अगर चांदी की बात करें तो 70,500 के आसपास बिकवाली कर सकते हैं इकहत्तर एक सौ के स्टॉप लॉस के साथ और करीबन 69,500 तक के लक्ष्य लिए जा सकते हैं।
ओके, एक बार आप रिपीट करेंगे, गोल्ड का सेल है 59,500, राइट?
59,050, 59050।
अच्छा, ओके, और आपका टारगेट है अट्ठावन सात सौ, राइट?
हाँ जी।
ओके, ठीक है। मेटल्स में क्या पसंद आ रहा है? क्योंकि मेटल्स की तो बहुत पिटाई हुई है, लगातार दूसरे हफ्ते कॉपर में आ, काफी खराब साप्ताहिक प्रदर्शन दिखा है, तो मेटल्स में बिकवाली करनी है?
जी बिल्कुल, जो चाइना से जो भी आंकड़े आए हैं वो काफी डिसअपॉइंटिंग रहे हैं पिछले हफ्ते में। इसके चलते मेटल्स में बिकवाली देखने मिली है। मैं एल्यूमिनियम में एक्चुअली प्रेफर करूंगा सेलिंग। 200 के आसपास बिकवाली कर सकते हैं 202 के स्टॉप लॉस के साथ, और डाउनसाइड में 195 तक के लक्ष्य लिए जा सकते हैं।
ओके, कॉपर क्या करना है? कॉपर अभी अवॉइड?
जी, कॉपर में भी बिकवाली कर सकते हैं, हालांकि डाउनसाइड यहाँ पर थोड़ा लिमिटेड होगा, लेकिन कॉपर में 728 के करीब बिकवाली करके चल सकते हैं। 733 का एक स्टॉप लॉस होगा और डाउनसाइड करीबन 718 का टारगेट होगा।
Okay, point taken. So basically across the board बिकवाली करने की ये रिकमेंडेशन ही है, प्रेशर जारी रहेगा thanks to strength in dollar index. धन्यवाद अमित पूरी डिटेल के लिए। आइए अब बढ़ते आगे एफआईआर यानी एफआई इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट्स की तरफ। आइए जान लेते हैं कि विदेशी ब्रोकरेजेस की किन स्टॉक्स पर है नजर। अरमान बताइए।
जी बिल्कुल, कई सारी रिपोर्ट्स आती हुई दिखी है, जिसमें सबसे पहले अगर आप बात करें जेफरीज की अपोलो हॉस्पिटल पर यहाँ पर रिपोर्ट है, मेंटेन कर रहे हैं बाय को, टारगेट जो है वो बढ़ा रहे हैं 5300 से बढ़ाकर 5800 का टारगेट कर रहे हैं। गोल्डमैन सैक्स की बात करें तो उनकी भी अपोलो हॉस्पिटल पर रिपोर्ट है, मेंटेन कर रहे हैं बाय को, टारगेट वो भी बढ़ा रहे हैं 5270 से बढ़ाकर अगर आप देखें 5435 का टारगेट जो है वो कर रहे हैं। सिटी की ओएनजीसी पर रिपोर्ट है, मेंटेन कर रहे हैं बाय को, टारगेट वो भी बढ़ा रहे हैं एक सौ पिचासी से बढ़ाकर 195 का टारगेट कर रहे हैं। मौजूदा भाव अगर आप देखेंगे तो 177 का है। सीएलएसए की जेएसपीएल पर रिपोर्ट है, डबल डाउनग्रेड कर रहे हैं वो आउट परफॉर्म से अंडर परफॉर्म पर, पर टारगेट जो है वो बढ़ा रहे हैं 620 से बढ़ाकर 720 का टारगेट कर रहे हैं। मौजूदा भाव अगर आप देखेंगे तो 700 के आसपास का है। जेपी मॉर्गन की ही इन्फो एज पर रिपोर्ट है, वहां पर आप वो डाउनग्रेड कर रहे हैं ओवरवेट से न्यूट्रल पर, और टारगेट जो है वो भी घटा रहे हैं 5250 से घटाकर 4600 का टारगेट जो है वो कर रहे हैं।
चलिए, तो ये वो स्टॉक्स रहेंगे जिस पर है विदेशी ब्रोकरेजेस की नजर और अच्छा एक्शन रहेगा तो आपको भी नजर रखनी है। अरमान धन्यवाद पूरी डिटेल के लिए। और आजादी के उत्सव में भरिए आर्थिक स्वतंत्रता की उड़ान। जी हाँ, देखिए फ्रीडम स्टॉक्स आज सुबह साढ़े आठ बजे और फाइनेंशियल फ्रीडम स्टॉक्स सुबह ग्यारह बजे सिर्फ Zee Business पर। इसके साथ Power Breakfast को हम यहीं रैप अप करते हैं, लेकिन बने रहिएगा Zee Business के साथ।